हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप कि अच्छे होंगे। दिवाली आने वाली है और दिवाली के अवसर पे jio आपके लिए लाया है एक न्यू प्रोडक्ट जिसका नाम है JIO Motive, जिसकी अनबॉक्सिंग आप देख लो, फिर आगे की बात करते हैं। तो ऐसा कुछ आपको JIO Motive का बॉक्स मिलता है जिसके ऊपर ही आपको डिवाइस का एक फोटो मिल जाएगा। बॉक्स को अनबॉक्स करते ही आपको मिलता है ये JIO Motive डिवाइस और यूजर मैनुअल खट्टी टॉफी के साथ। अब आगे बढ़े तो ये डिवाइस आपकी कार के ओबीडी पोर्ट टू में लग जाएगा, जो आपकी कार के डैशबोर्ड में कहीं मिल जाएगा। मेरी कार में ये स्टेयरिंग के नीचे है, देखो ये रहा यहाँ पे। अब इस डिवाइस को एक्टिव करने के लिए आपको अपनी गाड़ी का इग्निशन ऑफ करना होगा और इस डिवाइस को अपनी कार के ओबीडी पोर्ट टू में प्लग इन करना है। अगर आपको अपनी कार में ओबीडी पोर्ट टू ना मिले तो आप jiothings ऐप या गूगल से भी देख सकते हो। अब इसे प्लग इन करते ही इसमें कुछ लाइट्स इल्यूमिनेट हो जाएगी और एक बार ये लाइट स्टेबल हो जाए तो आपको अपनी कार स्टार्ट कर देनी है और फिर आपको खोलना है अपने फोन में jiothings ऐप, जिसमें आप अपने jio नंबर से रजिस्टर कर लेना। और अगर आपके पास jio की सिम ना हो तो खरीद लेना, क्योंकि ये डिवाइस सिर्फ jio की सिम के साथ ही काम करेगा। फिर jiothings ऐप में आपको जाना है माई व्हीकल में और यहाँ ऊपर जो प्लस का आइकन है उस पर आपको टैप करना है, देन प्रोसीड, और फिर ये आपसे क्यूआर कोड या I M E I number मांगेगा। तो जैसे ही ये क्यूआर मांगे आपको आ जाना है अपने डिवाइस या उसके बॉक्स पे और इस वाले क्यूआर को jiothings ऐप से स्कैन कर लेना है। और जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो बूम, ये डिवाइस आपके jiothings ऐप से पेयर हो जाएगा। फिर बस आपको अपनी कार की कुछ डिटेल्स डालनी है and you are good to go. तो इतनी सिंपल सी प्रोसेस है, आपको कोई टेक्नीशियन की हेल्प नहीं चाहिए। और अब आप देखो मेरी कार ऑफ है तो ये डिवाइस भी अभी मुझे जीरो आरपीएम दिखा रहा है और व्हीकल हेल्थ में सिर्फ बैटरी चार्ज बता रहा है। और अब जैसे ही मैं अपनी कार को ऑन करूंगा ये पांच सेकंड बाद ही मुझे मेरी कार के बारे में बताने लग जाएगा। ये देखो मेरी कार में भी आठ सौ के आसपास आरपीएम हैं और ये भी मुझे सेम ही बता रहा है, बल्कि और ज्यादा एग्जैक्ट बता रहा है। अब आगे बढ़े तो ये मुझे मेरी व्हीकल हेल्थ भी बताएगा, जिसमें सबसे पहले बैटरी चार्ज जो ग्रीन यानी कि गुड है, फिर कूलेंट टेम्परेचर और इंजन लोड भी सही है, बट एयर इनटेक टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये आपको लास्ट ट्रिप भी बताता है। जैसे मान लो मैं हूँ और मेरा एक बेटा है
भूपेंद्र जोगी
आदित्य कुमार।
अब मैं नहीं चाहता कि आदित्य मुझे कॉलेज का बोल के गाड़ी लेके कहीं और चला जाए, तो मैं घर से ही उसकी सारी ट्रिप्स jiothings ऐप पे देख सकता हूँ या उसकी एग्जैक्ट लोकेशन पता कर सकता हूँ। और सिर्फ ट्रिप्स ही नहीं, ये डिवाइस मुझे ये भी बताएगा कि आदित्य कहाँ रुका था और कितनी देर के लिए रुका था। और मैं भूपेंद्र जोगी चाहता हूँ कि आदित्य कुमार सीधा कॉलेज ही जाए, तो मैं अपने घर से कॉलेज तक एक jio फेंस ऐड कर सकता हूँ। और JIO Motive में सिर्फ सर्कल और स्क्वायर के अलावा आपको पॉलीगन jio फेंस भी मिलता है। जैसे मान लो कि आदित्य कुमार एक न्यू ड्राइवर है, तो वो हाईवे पे ना जाए, इसके लिए मैं हाईवे को छोड़ के घर से कॉलेज तक का jio फेंस बना दूंगा। और जैसे ही आदित्य इस jio फेंस से बाहर जाएगा या हाईवे पे जाएगा तो मुझे तुरंत पता चल जाएगा और मैं उसे फोन करके बोल दूंगा।
जल्दी वहां से हटो।
बाकी car locator, find my car, walk to car, time fence जैसे बहुत सारे फीचर्स इसमें आपको मिलते हैं। पर इसका सबसे अच्छा फीचर है कि इसमें आपको वाईफाई भी मिल जाता है। मतलब आपकी सिम में जो आपको एक या दो जीबी पर डे का नेट मिलता है ना, वो अब आप कार में एज वाईफाई भी यूज कर सकते हो और एक टाइम पे इसमें सात लोग कनेक्ट कर सकते हैं। और jio की कवरेज ऑल ओवर इंडिया बहुत मस्त है, तो हर जगह ये मस्त चलता है विदाउट एनी प्रॉब्लम। और ये एक फोर जी डिवाइस है तो स्पीड भी मस्त आती है। अब इसके बाद एक काम का फीचर है, इसमें डिजी लॉकर की तरह आप अपनी कार के डॉक्यूमेंट्स को भी स्टोर कर सकते हो ताकि कभी जरूरत पड़े तो आप उन्हें यूज कर सको। एक और फीचर जो मुझे बहुत हेल्पफुल लगा वो है इसका टो अलर्ट। जैसे मान लो मैंने अपनी गाड़ी कहीं पार्क की और पुलिस वाले उसे टो करके ले गए, तुरंत मेरे पास नोटिफिकेशन आ जाएगी कि आपकी कार टो हो चुकी है और मुझे मेरी कार की लोकेशन भी ये बताता रहेगा, तो मैं जल्दी अपनी कार के पास पहुंच जाऊंगा। ओवरऑल ये बेस्ट प्रोडक्ट है आपके और आपकी कार की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए। और इस डिवाइस को आप jio मार्ट और अमेज़न से पाँच हजार रुपए में खरीद सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep revving and thanks for watching.